पॉम्बे पर इसमें आपका स्वागत है हम बात करेंगे वर्चित बाहुजान अगाडी जो कि शमशेर खान पड़ान साब जो है एक्स एसेपी भी थे और गेस का बाड़ा जो है उनके निशानी है आए हम उनसे जानते हैं उनसे बात करते है सब्सक्राइब करें जैसा कि सब में पहले तो हम यह जानना चाहेंगे कल जो एफायर की जो बात थी जो आपने जो एफायर दर्च किया दा दोंगरी पुलिशकेशन के अंदर उस पर में खान का रिदो ने कल दोपर में साड़े गारा बारा के आसपास मैंने फेस्ब्यूप सब्सक्राइब करें जो अरगमत में स्पीश की उसमें मुसलमानों को वो हरा नाग बता रहा है हरा नाग कुछलना चाहिए क्योंकि हमारे वंचित बहुजा नागाडी को में जीते वासे इंटर जलील तो वह उनको एड्रेस करते हुए कि यहापर हरा नाग यहापर पैदा बाचन था उस चीज़ को लेकर मैंने इमियेटली उसका पेंडराय में लिया और भूंगरी प्लिश्य में जाके मैंने वह दिया और मैंने का के मेरी एफायर लो तो अभी उध्योट ठाकरे खिलाब में एफायर देना और लेना यह बड़े हिम्मत की बात है तो मुझे आप अप्लिकेशन देदो मैं हम देखते हैं अप्लिकेशन लिखना में आता नहीं है आप लिखिए मैं सही करूंगा उसके पड़ तो इसमों परिशान होगे मुझे आप एफायर लो यह आपको सुना रहो हूं मैं केज बनती है तो फिर अपको अप्लिकेशन क्यों चाहिए पर से काम कैसा किया जाते या मुझा पताए तो उसके अपर मैंने एक एफर दाखिल किया है काफी मेडिया वाले और वह सकता है जिन के लिए उन्हें मत्वाने जो अपील की जिनके प्रेटफर्म पे उन तमाम को रद्ध होना पड़ेंगा उनका जीत के बागए तो उनकी उनको हारना पड़ेंगा उनको क्योंकि एलेक्शन कमिशन का रूल है कि जो भी लीडर उनका लीडर अगर को और हो सकते हैं उनके उपर आप घृचन की बारे में आज बारे में मामा देवी से इस बड़े में तो आट साथ से सियासत में काम कर रहा हूं यहां कि एमेले ने छोटे से इंजों के पास से नंबर वन निकाला और सब तरप में बड़े-बड़े बैनर लगा दिये आज अगर आप चलिया और लोगों से पूछिए अगर आप दस लोग का इंट्रुव लेते तो दस लोग में से नो लोग कोएंगे हमको उसको हराना है तो उससे क्या हो रहा है कि जो एमिलेंस के लिए हो नहीं मिल रहे है इसके पार्किंग आप देहेंगे तो पुरे रस्ते पर पुरी पार्किंगे पार्किंग आपर गारी जाने जागा निए कुछ इमजनसी आती है आग लगती है या समझो अपना कुछ इमजनसी आती है अंबुलेंस नहीं आ सकते अंदर तो यह हालत जो पैदा किया यह एमिलें ने करा पूरा के पूरा यह चाहे तो एक भी जागे की पार्किंग कोई खा सकता नहींगे और अभी बोखलाड में कि कि अधिया कि उसने कल तमाम बिल्डरों के साथ में एक बड़ी मीटिंग ली और बिल्डरों ने अपिल कि कि इसे चुन के दो मैं पहले से कहता था कि बिल्डरों का दला ले और वो कल साबित हो गया उसमें वह सलीम कुडिया वह डागा बीगा सब डागी लोग भूते उसम काम करने नहीं दूंगा और जिते भी पारकी के प्लेस तुमने खा है वो एक बहने में फूरे पारकी के प्लेस ओपन करके वापर गाड़ीय चला दूगा में इसके उपर अजिसा के खान सब बहुत से बिल्डिंग जो है काफी डेंजर सोन में है और लोग जो है मारा में ज दिखाए गए वो बील्डिंग के वो जो उसकी बीम तूड़ गए ले पूरे अब उसके बाहरा रहा है पतले बंदे सले बाहरा गए तो आप मुझे बताई यह कभी भी बीडिंग किर सकती है तो उसके लिए फट नहीं है तो वह स्पेशल अरेंज करा सकता है महाड़ा के स इंक मुझे वहाड़ा करें बील्डिंग वो इन जून में एक बील्डिंग नहीं है बहुत से उनकों फटेखें गए नहीं में को है तो वहां के रे वासी है मुझें में बहुत पावर होता है एमेले में पावर फोत होता है, वो चाहिए सब कुछ कर सकता है, मैं तो पहले चुनके आने के बाद में जो ट्रांजिट में जो लोग को देते हैं माहूल में, वो तो मैं बंद कर दूँगा, बीपीटी की बहुत जगा है, बीपीटी में काफी मैधान है, तो सबसे बहुत त से बात करके और एंपी से बात करके बीपीट में ट्रांजिट क्याम बनाओंगा ताकि हमारे जो लोग यहां के रहने वाले हैं वह के बीपीट में चाल जाए ताकि उनका जो बच्चों का एजूकेशन उनकी नौकरिया यह डिस्टब नहों माहूल की तर है यह से कितना लंब सवालता हमारा जैसे कि आपकी जीत हसिल होती है उसके बात में मममफ ते जनता के लिए कितना वखलाओra वग बदढूशकत करें गेंगे क्या कर रहे हूँ हूं ऩी सब के सामने आने वाला है त्राफिक की आपके जीत खाय से थोने सबस्क्राइर कोई लेकिन लोगों के जो काम जो हो बनते नहीं जो किया नहीं के देर पोड़ा है कि आपके जीत हासल भूने के बात में ये चीजों में फरक नसर आईगा एंगी फरक नहीं कि अना घूंगा जाएंगी तो जो करप्टे ना उनके शर बदेने वाद जिज़ा कि शम्शरपान पड़ान साब ने बोला है कि अगर मेरी जीत हासिल होती है उस जीत हासिल उनके बात में इसे बहुत से फर्क नजर आएंगे जो पहले एमेले ने नहीं किया है वो मैं करके दिखाऊंगा और अगर नहीं किया तो मैं रिजाइन कर दू बॉंबे प्रेस को लाइक शेर एंड सब्सक्राइब कीजिए तेज ताजा खबरों के लिए